स्मोग फूड और चिकन लवर्स के लिए हम बनाएंगे डबल स्मोग चिकन डबल स्मोग चिकन बनाने के लिए लेते हैं एक बॉल बोल में लेते हैं 500 दाहिसो ग्राम चिकन के तुकडे अब उसमें डालेंगे दो छोटे चमज आमचूर पौवडर दो छोटे चम्मच कोरियांडर पाउडर, दो छोटे चम्मच रेड़ चिली पाउडर और एक बड़ा चम्मच गार्लिक जिंजर पेस्ट, एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं अब इसमें दो छोटे चम्मच नमक डाल कर फिर से मिक्स कर लें अब देते हैं स्मोक फ्लेवर, एक कटोरी में लेते हैं एक जलता हुआ कोईला और उस पर डालते हैं आदा छोटा चम्मच घी, घी डालते ही इसे ढख कर रखेंगे ताकि स्मोक का फ्लेवर पूरा चिकन के अंदर चला जाए, इसे कम से कम एक गंटी के लिए मारिनेट होने रख दे, अब एक कड़ाई में दो बड़े चम्मच घी ले, घी गरम होते ही उसमें मारिनेट किया हुआ चिकन डाले, चिकन को अच्छे से पकने दे, इसे बीच बीच में चलाते रहें ताकि नीचे से जले नहीं, लीजे पक गया हमारा चिकन, अब इसे और एक बार स्मोक करेंगे, एक कटोरी में लेते हैं एक जलता हुआ कोईला और उस पर डालते हैं आदा छोटा चम्मच घी, इसे दस मिनिट तक धक कर रख दे, और हो गया आपका डबल स्मोक चिकन तयार, तो कीजी अपने महमानों को सप्राइज इस डबल स्मोक चिकन रेसिपी के साथ, और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल जूसफूर